बुलकुल ऐसे कैसे देखे हैं कि हमें सिच्वेशन से बाहर निकलना है कि मालो हमारे पास बारबर कोई प्रॉब्लम आ रही है हम उसे फेस कर रहे हैं फिर जो आस पास के हमारे स्राउंडिंग के लोगे वो भी टौंटिंग कर रहे हैं हम पर नहीं तुमने पहले भी ऐसे किया था अब फिर तुम फेल हो जाओगे इसमें तो वहां जाकर कि हम इस तक हो जाते हैं और फिर हमारा खुम अब भी जाओगें यह ईसार छोट लिए आप प्राट वही ऑफ जाते हैं लिए जाते हैं प्रॉप्लम जो है इतनी जादा क्योंकि एक्ष। जो डिए लाफन पेल्स अपर निग्ल जाते हैं तो भी जाते हैं तो और फिर वापिस आपर वापिस जो आप को तो पाई हो कि यहांने की निकलने का भी कोई राषा है अगर यहां पर मैं एक-एक करके सबको बोलू कि आप बताओ कि आपकी लाइफ में क्या-क्या प्रॉप्लम्हाई है तो उसार, कोई सोच भी नहीं सकता कि अच्छा, studying problem भी कोई फेस कर सकता है, क्या? तो इन प्रॉब्लम्स के बावजूद भी कुछ लोग आगे भढ़ पाते हैं कुछ नहीं भढ़ पाते हैं That is the big question कि exactly हम stuck कहाँ पर होते हैं क्या हम actual में life में problems में फसते हैं या उन problems को ले करके जो हमारी thinking है वहां फसते हैं सबसे पहले यह चीज हमको clear होना चाहिए तो जो हम कहरे हैं फस गए हैं हम actual में problems में नहीं फसे हैं क्योंकि problems तो सबकी life में हैं हम actual में thinking में फस जाते हैं यह point सुनने में छोटा लग रहा होगा में लाइफ रहेगी बद मुमें यू से कि में problems में नहीं फसा हूँ problems मतलब life life में नहीं फसा हूँ मैं life के बारे में जो मेरी thinking है उदर में फस गया हूँ जाकर के अब मैं उस thinking को कैसे change करूँ right if you say that तो वो आपके हाथ में पूरा control है but if you ask me this question कि मेरी life की जो problems है वो कैसे solve हूँ तो उसका कोई जवाब नहीं है क्योंकि वो कभी नहीं होगा आज आपकी एक problem में वो solve हो भी जाएगी कल कोई और problem आजाएगी परसो कोई और आजाएगी फिर कोई और आजाएगी फिर कोई और आजाएगी right sir तो कैसे हम अपनी thinking को change करें simple thinking change हो गई तो सब change हो जाएगा सब change हो जाएगा क्योंकि problems को देखने का नजरिया बदल गया तो problem बदल गई एक बंदा जिसकी thinking नहीं फसी हुई है उसको आप चारो तोसे फसा दो वो निकल जाएगा लेकिन जिसकी thinking फसी हुई है उसको आप जा करके दुनिया जहान के सारे resources दे दो पूरा का पूरा ख़जाना भी दे दो तब भी वो नहीं निकल पाएगा तब भी रोएगा बैट करके क्या आप मेरे को चारो तरो ख़जाने से कैद कर दी है आप भी खगाना है कैद नहीं है देखें न ऐसे लोग गो जिनके पास में सब कुछ है लेकि रोते रहते है तो सब कुछ मिलना इस नहीं है जिनकी लाइफ में कोई प्रॉब्लम नहीं है वो भी रो रहे है तो अब आता है कि इसका solution क्या है कि we are stuck in our thought process how to get out of it तो सबसे पहले चीज यह समझने है ज्यादा सोचने से कुछ नहीं होता है सही सोचने से होता है अभी सही सोचना क्या है what is right thinking not positively सोचना इसको भी ध्यान से समझ लेना positive सोचना क्या सही सोचना होता है for example आगे आप जा रहे हो किसी जंगल में हो मैंने टावीज पहना होगा यह मुझे बचाएगा बहुत लोग हैं बहुत positive है life को ले करके बट क्या उनकी सोच सही है अभी सही सोचना क्या है सर मेरे आप से मलब intelligency से सोचना मलब कुछ ऐसा सोचे कि आगे जाके हमें कोई हानी नहो कि एक intelligent mind से सोचे अभी intelligent क्या है और foolish क्या है एक है foolish तरीका सोचने का बेवकूफों की तरह सोचना एक है intelligence के साथ में सोचना जिसको हम intelligence कहते हैं वो intelligence क्या है science को intelligence कह सकते हैं नहीं कह सकते हैं नहीं कह सकते तो किसको कहोगे superstitions को intelligence कहोगे Superstitions मतलब क्या belief कुछ भी मान रखा है उसको पकड़के बैठे हो है उसके एसाब से act कर रहे है उसको intelligence कहोगे या science जिस तरीके से आगे बढ़ रही है उसको intelligence कहोगे तो scientific way of thinking समझना पड़ेगा वो क्या है उसको अपनी life में लगाना पड़ेगा तब आप कह सकते हो आपकी जो thinking है वो सही है अब यह scientific thinking मतलब क्या reality को as it is देख लेना that is scientific thinking यही तो है और क्या है there are laws of this universe उसको as it is देख लेना उसको observe करना यही तो है scientific thinking उन laws को बदलना नहीं क्योंकि science बदल नहीं सकती उन laws को law of gravity को science बदल नहीं सकती है उस law को समझ करके उसके हिसाब से act कर सकती है इसी scientific thinking को अगर हमको अपनी life में लगाना हो तो इसका मतलब क्या एक thinking हो सकती है life से related जो भी आपके दिमाग में कचरा भरा पड़ा है बच्पन से ले करके आज तक जैसा आपको समझाया गया है life के बारे में किसने समझाया है वो लोग जो खुद नहीं समझते life के बारे में अपने-पने beliefs बनाए हुए है अपने-अपने standpoint से life को देख रहे है for example को हिंदू है तो एक तरीके से life को देख रहे है कोई Muslim है तो अलग तरीके से लाइप को देख रहा है, Christian है तो अलग तरीके से देख रहा है क्या सही है इन तीनों में से? कि तीनों को सही thinking कह सकते हैं? ना, क्योंकि आपस में लड़ जगड रहे है Science में कोई लड़ाई जगड़ा होता है अगर मैं किसी scientific fact की बारे में बात करूँगा क्या कोई Hindu, Muslim, Christian आपकर के आपस में लड़ सकते हैं? नहीं, तो ये सही thinking है एक है जो हमें सही लगता है, एक है जो सही होता है तो नों में जमीन आस्मान का फर्क है एक है जो आपको सही लगता है, एक है जो सही है तो scientific thinking का मतलब क्या? अगर इसको हमको life में लगाना हो तो यानि life को आप as it is देखो, observe करो फिर उसके बारे में सोचो, this is scientific thinking और ये जो funda जिसकी में बात कर रहा हूँ इसको आप life के किसी भी aspect में लगा सकते हो इसको business में लगा सकते हो, इसको job में लगा सकते हो, इसको relationship में लगा सकते हो, इसको relationship में लगा सकते हो, इसको health में लगा सकते हो बिजनस क्या है अगर reality को as it is देखना नहीं है तो अब ये जो आपने कहा कि business में सब जूटे बरे पड़े हैं क्या यह सच है या आपका अपना एक स्टेंड़ पॉइंट है? अभी इनों ने बोला कि बिजनस में सब जूटे भरे पड़े हैं अभी ऐसे ही हाँ पर में अलग-अलग लोगों से अलग-अलग बाते पुछूँगा ना तो सब बड़े confidence से बोलेंगे as if they know it, for sure जैसे मैं पूछूँगा हाँ यहाँ पर किसी male का किसी का breakup होगा सारी नडगी ऐसी होती है, सब दोके बाद है ऐसी कोई नडगी से पूछूँगा, वो आकर बोल देगी सार यह तो मर्द जाब तो ही ऐसी इसे कुछ हो ही नहीं सकते, क्या यह सच है यह आपका अपना एक standpoint है, अपना आपका एक belief है तो ध्यान से समझ लेना, इसका जो सबसे पहला step है वो है अंदर जो भी कुछ पढ़ा हुआ है आपके, जो भी आपने मान रखा है उसको छोड़ दिया, अब अप फलके फलके हो गए अब as it is देखा life को life को observe किया as life, not my life for example, anger क्या अंगर आपका है बट आप अंगर का solution कैसे निकालते हो मुझे गुसा आता है, मुझे गुसा नहीं करना है कभी आप अंगर का ऐसे solution निकाल ही नहीं सकते है सिर्फ आपको आता है गुसा है या सबको आता है सबको आता है तो क्या आंगर सिर्फ आपकी problem है या आंगर एक life की problem है एक लाइफ की problem है fear, if you can look at fear not your fear or my fear fear डर है ना वो डर क्या है can you look at it इसको बोलते हैं scientifically चीजों को देखना relationship, not my relationship or your relationship relationship तो इस तरह से जब हम चीजों को देखते हैं not from a subjective point of view but from an objective point of view जैसे एक scientist देखता है जैसे एक scientist observe करता है वहाँ पर ना खुश हुआ जाता है ना परिशान हुआ जाता है ना positive हुआ जाता है ना negative हुआ जाता है तो इस positive and negative is your standpoint, is a subjective point of view in objective reality उसमें खुश क्या होना है और दुखी क्या होना है वहाँ पर सब कुछ clearly नजर आ रहा होता है वहाँ पर कभी भी हमारी thought process stuck नहीं होती है हम फस ही नहीं सकते हैं beliefs में आप guaranteed फसोगे short term में वह अच्छे लग रहे होते है क्योंकि वहाँ पर comfort मिलता है जो भी हमने मान रखा है अगर उसको पकड़ दर के हम बैठे रहें और उसमें गोल-गोल घुमते रहें तो बड़ा comfort मिलता है लेकिन आगे जाकर रहे हो हमको फसा देता है entangled कर देता है बड़ जो reality है वो दीरे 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 आपको अजाद करती रहती है जितना आप reality को समझ जाते है उस level तक यानि कि अगर इसको मैं पूरा sum up करूँ जो भी मैंने अब तक कहा है उसको ये session शुरू कहा से हुआ था था failure से हुआ था कि एक के बाद एक, एक के बाद एक हमने life में बहुत सारे failures face करे है तो अब अपने failures को observe मत करो अपने को बीच में से हटा दो observe करो ये जो failures है ये क्या है तो you will start seeing the nature of those failures you will start seeing the causes of those failures for example मेरी life है अगर मैं को उसको observe करना है दो तरीके हो सकते हैं एक ही है, मैं अपनी life में थोड़ा सजा रहा हूँ जिससे के आप उसको relate कर सको मैंने पास में कुछ गल्तियां करी बहुत बड़ी बड़ी गल्तियां करी major losses हुए तो एक एंगल तो ये हो सकता है मैं ऐसा कैसे कर सकता हूँ दूसरा ये है कि मैं observe करूँ कि exactly वह गल्ति क्या थी और इसका cause क्या था तो दिख जाता है अच्छा उस टाइम पे वह greed बहुत ज़्यादा हावी हुई पड़ी थी अच्छा इग्रीड क्यों हावी हुई पड़ी थी इतना लालच क्यों हुआ हुआ था कि हाँ ये करना है ये करना है ये करना है ये क्यों आया हुआ था और बच्पन से ऐसी कंडिशनिंग हुई पड़ी थी बच्पन से घर में यही सारी बाते सुनी थी तो इसलिए आप टिंग आउट आप बैट इन्फोर्मेशन जो मेरे अंदर फीड़ीड थी ये बाते सब्सक्राइब थी दॉप प्रिशन जोड़ी थी जिसकी वज़े से मैंने जल्दी से अक्किया बिना सोचे समझे बिना सही थिंकिंग के अक्कर दिया उस वज़े से जाकर के फंस कया तो मुझे उस बंदे ने नहीं फसाया मैं खुद फसा अपने लालच की वज़े से तो अब ये क्लियर हो रहा है हम कैसे देखते हैं तो once we see that तो अब मैं उससे पूरी तरह से फ्री हो गया because I understood something which is very basic in life जिसकी वज़े से पूरी की पूरी लाइफ एक अलग ट्रैक पर निकल गई क्या समझ आया कि कभी भी greed से act नहीं करना है अब इसको हम समझते हैं कैसे समझते हैं moral science की book से वो सब दखवास है ये लालच नहीं होना चाहिए सबके अंदर लालच बरा बढ़ा है बट लालच हमको कैसे फसाता है इसको observe किया अपनी गलतियों के देश पर और फिर समझ आया अच्छा ये होता है लालच से ग्रोथ नहीं होती है लालच से आप पैसा कमा सकते हो बट उसको आप ग्रोथ नहीं कह सकते हैं यूंकि आप degrade हो रहे हो तो आप actual में ग्रोथ नहीं कर रहे हो actual growth में उसको कह सकता हूँ जो holistic growth हो उसको growth बोल सकते हैं आपने पैसा तो कमा लिया लेकिन डर में जी रहे हो कि मैंने इतने गफले कर दी हैं अगर किसी दो पख़डा गया तो पता नहीं क्या हो जाएगा क्या फाइदा इसी life का उसको आप growth का होगे can you call it growth ना तो लालच से growth नहीं होती ये चीज़े समझना पारिकी से step by step तो आप गलतियों का पूरा का पूरा nature समझ सकते हो the nature of mistakes the kinds of mistakes the types of mistakes और उनके causes क्या होते हैं और जैसे हमको ये सब समझ आ जाता है और साफ दिखने लग जाता है तो वो गलतिया होनी हमसे बंद हो जाती है और जितनी भी गलतिया हो सकती है उन सब के अगर nature समझ आ जाते है तो गलतिया होने की possibility future में almost खतम हो जाती है plus जब समझ आ गई है उसकी reality तो वहाँ पर overthinking के लिए जगे नहीं होती है आपन thinking में stuck नहीं होते है wish you all the very best thank you so much for coming आपने की तो जापने की तो जाते है